हेलो बच्चों, कैसे हो? जिसकी नोटबुक में नहीं होता है Rafi sir का tricks एंड कंसेप्ट, उससे नहीं होता एग्जाम में every question quick and perfect. जी हाँ बच्चों, आज जो मैं आपके लिए tricks एंड कंसेप्ट लेके आया हूँ वो एप्लीकेशन ऑफ integration से है। That means we are going to talk about AREA UNDER THE CURVE। तो पॉइंट नंबर वन जो है वो यही है कि कभी भी क्वेश्चन में अगर ऐसा आ रहा है कि फाइंड एरिया या AREA UNDER THE CURVE, तो आपके माइंड में एक बात आ जानी चाहिए कि ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, इसका जो भी आंसर होगा वो एक पॉजिटिव क्वांटिटी होगा। That means zero या फिर निगेटिव वैल्यू को आपको टिक नहीं करना है। पॉइंट नंबर टू कि एरिया का मतलब आपके माइंड में क्या आना चाहिए कि क्लोज फिगर है ये, राइट। तो क्लोज फिगर है इसलिए आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा एक रफ स्केच के थ्रू कि वो क्लोज फिगर कौन सा है। Point number three that is very very important, a to b y d x हो where y is a function of x, right. तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं a to b f of x d x. तो यहाँ पे ध्यान देना है कि डी जो है वो किसके साथ लगा हुआ है, डी यहाँ पे x के साथ लगा हुआ है। तो इसका चार पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए कि d अगर x के साथ लगा हुआ है तो हमारा जो भी फंक्शन होगा यहाँ पे y, वो सिर्फ और सिर्फ x में वेरिएबल होना चाहिए, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि ये जो लोअर लिमिट है वो x is equal to a line हो जाएगी, वो ड्रॉ कर देना है। जो ऊपर वाली लिमिट है x is equal to b line हो जाएगी, that is parallel to y axis, तो वो ड्रॉ कर देना है। एंड d जो है वो x के साथ लगा हुआ है तो x axis लेना है। That means जो हम बात कर रहे हैं कि क्लोज फिगर, तो वो कैसे बनेगा, ध्यान से देखो, x is equal to a line से, x is equal to b line से, x axis से, तो तीन साइड से ये क्लोज हो गया और एक साइड से आपका कैसे क्लोज होगा ये, थ्रू the जो भी फंक्शन होंगे उससे। तो ये है एरिया के बारे में। यहाँ पे एक चीज़ आपको प्रैक्टिकली फील करना है कि जो ये dx लेते हैं, that means ये एक स्ट्रिप लिया, right, vertical, that means parallel to y axis, और इसको क्या करना है, एक्स एक्सिस पे रोल करना है। अगर dy लेते हैं तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस लेते हैं और वाई एक्सिस पे इसको रोल करते हैं ऐसे। तो यहाँ पे चूंकि मैंने dx लिया है, मतलब एक्स एक्सिस पे लेना है, रोल करना है आपको, और पैरेलल टू वाई एक्सिस होगा, और ये इस टाइप से रोल करेंगे तो ये जितना भी एरिया कवर करेगा वही एरिया आपका आएगा। तो यहाँ पे ध्यान देना कि अगर आपने एक रफ स्केच ड्रॉ किया और आपका जो कर्व है वो ऑलवेज एक्स एक्सिस के ऊपर है, तो area a to b f of x d x हो जाएगा डायरेक्टली, इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, जो नॉर्मल integration करते हैं वही करना है। बट सपोज करो कि आपका पूरा का पूरा कर्व एक्स एक्सिस के नीचे है, तो आप एरिया तो ऐसे निकालेंगे a to b f of x d x, तो वो जो वैल्यू आएगी वो निगेटिव आएगी, तो आपको निगेटिव साइन हटा देना, सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू लेना, ये कहने का मतलब, या फिर मॉड लगा दो, एक ही बात है। तो बात समझ में आ गई। अगर आपका कर्व कंप्लीटली एक्स एक्सिस के नीचे है तो आपको वैसे ही निकालना है, वैसे ही इंटीग्रेट करना है, और जो वैल्यू आएगी उसको पॉजिटिव साइन के साथ लेना है, क्योंकि एरिया ऑलवेज पॉजिटिव क्वांटिटी होता है।
पॉइंट नंबर थ्री कि अगर कुछ पार्ट नीचे है और कुछ पार्ट ऊपर है तो ऐसे केस में आपको केयरफुल रहना है। आप डायरेक्ट ए से लेकर के सी तक इंटीग्रेट नहीं करेंगे, पहले ए से बी तक करेंगे और ये वैल्यू निगेटिव आएगी तो बाय डिफ़ॉल्ट आपके माइंड में क्या आना चाहिए कि उसको पॉजिटिव ले लेना और फिर बी से सी करेंगे वो ऑलवेज पॉजिटिव आएगी क्योंकि एक्स एक्सिस के ऊपर है, तो इसलिए ब्रेक करके आपको करना पड़ेगा। यहीं पर डिफरेंस क्रिएट हो जाता है definiteintegration और एरिया में, कि एरिया में आपको सारी वैल्यू को पॉजिटिव लेकर के चलना है, जबकि definiteintegration में जो चीज़ें आती हैं वही हम कंसीडर करते हैं। एक पॉइंट और ध्यान देना है, कभी-कभी जो integration है वो एक्स डी वाई वाला इजी होता है in comparison of Y D x वाला। That means यहाँ पे ध्यान से देखो तो डी किस में लगा हुआ, वाई में, तो इसका मतलब क्या हो गया कि एक वाई एक्सिस आपको लेना है और इसलिए ये क्या हो जाएगा y is equal to A line, ये क्या हो जाएगा y is equal to B line, और ये तीन साइड से आपका क्या हो गया, क्लोज हो चुका है, ध्यान से देखो, और इसलिए जो फंक्शन होगा वो, तो इसलिए a to b x d y where x is a function of y. तो कभी-कभी ये वाला integration इजी होता है इन कंपेरिजन ऑफ दिस, तो हम ये भी यूज कर सकते हैं, इसलिए ये पॉइंट को क्लियरली समझना है। Point number four that is again important कि जब आपको एरिया बिटवीन टू कर्व निकालना हो तो आपको ऑलवेज एक रफ स्केच ड्रॉ करना है और देखना है कि कौन सा कर्व ऊपर है। जो कर्व ऊपर होगा उसको इंटीग्रेट करेंगे ए से बी में तो ये पूरा एरिया आएगा, और जो कर्व नीचे होगा वो ये एरिया देगा। तो इसलिए ऊपर वाले में से नीचे वाले को माइनस कर देंगे तो हमारा ये एरिया आ जाएगा। तो इसलिए ध्यान से देखो ए से बी में कैसे इंटीग्रेट करेंगे, एफ वन एक्स जो है वो ऊपर में है तो, तो उसमें से माइनस क्या एफ टू एक्स को, और बी से सी में ध्यान से देखो तो एफ टू ऊपर है तो इसलिए एफ टू में से माइनस क्या एफ वन एक्स को। तो कहने का बहुत सिंपल पॉइंट है, जब भी दो कर्व के बीच का एरिया निकालना हो तो सबसे पहले आपको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कौन कर्व अप में है और कौन कर्व डाउन में है। जो अप वाली होगी उसमें से माइनस कर देना डाउन वाले को, तो एरिया बिटवीन द कर्व आ जाएगा। तो ये चारों पॉइंट आप अच्छे से समझ लो। पॉइंट नंबर थ्री और फोर से ये हमें बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि इस चैप्टर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कर्व को ट्रेस करना। आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि आपका क्लोज एरिया कौन सा है, राइट। तो ध्यान से देखो, उसके लिए कुछ पॉइंट मैंने लिखे हैं, बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। पॉइंट नंबर वन कि we already know straight line का ग्राफ जानते हैं, सर्कल का जानते हैं, parabola, ellipse, hyperbola, coordinate geometry में आप पढ़ चुके हैं, तो उसका फुल यूज यहाँ पे होगा। या फिर कोई मॉडुलस फंक्शन है तो वो भी आपको मालूम है, लॉगरिथमिक फंक्शन है उसका भी आपको मालूम है, या फिर जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। तो इसलिए वो सब का बेसिक का मैं ड्रॉ करके नहीं बताया हूँ, क्योंकि वो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, तो उन सब का ग्राफ ड्रॉ करने आना चाहिए। पॉइंट जो इसमें ध्यान देना है वो पॉइंट नंबर टू है कि कहीं पर अगर इक्वेशन में y की सारी की सारी पावर जो है वो इवन पावर है, तो ऐसे केस में आपका ग्राफ एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक होगा। For example y square is equal to four x को ही ले लो, तो इस इक्वेशन में y का जो भी टर्म आ रहा है उस पर इवन पावर है, तो हमारा ये जो भी ग्राफ होगा वो ध्यान से देखो एक्स एक्सिस के सिमेट्रिक होता है। ये ऑलरेडी एक पैराबोला है जो आपको मालूम है।
वैसे ही x में इवन होगा तो y axis के अबाउट सिमेट्रिक होगा, और अगर दोनों में इवन होगा तो दोनों एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक होगा। For example x square plus y square is equal to r square, right. तो यहाँ पे ध्यान से देखो x का भी इवन पावर y का भी, ये तो एक कांस्टेंट है, तो इसलिए इसका जो ग्राफ बनता है वो x axis के अबाउट भी सिमेट्रिक होता है और y axis के भी। By the way we already know कि ये एक सर्कल है, तो ये दो पॉइंट का आपको ध्यान रखना है। दूसरा ग्राफ ड्रॉ करने में जो पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो ये कि आपको उस फंक्शन का रेंज पता होना चाहिए कि उसकी वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगी और वो कर्व एक्स एक्सिस को कहाँ से कट या टच कर रहा है। तो उस केस में y को जीरो पुट कर लो और फाइंड आउट कर लो आप सॉल्व कर करके, तो ये पॉइंट का ध्यान रखना है। वैसे ही एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव आता ही है अपने को, तो उसका फुल यूज करेंगे। मैक्सिमा कहाँ पे है फंक्शन का या मिनिमा, या किस इंटरवल में इंक्रीजिंग है डिक्रीजिंग है, that means वो फंक्शन कहाँ पे एक्स एक्सिस के नीचे है, एक्स एक्सिस का पे। तो ये पूरा आइडिया आपको लेकर के एक रफ स्केच ड्रॉ करना है ताकि आपको समझ में आए कि हमें कैसे एरिया को निकालना है। यहाँ पे एक और पॉइंट जो ध्यान देना है कि जैसे y square is equal to four x, अब अगर इसका एरिया निकालेंगे तो एरिया क्या लिखेंगे, जीरो से लेकर के बी तक y D x, तो y यहाँ पे y square है तो y कैसे निकालेंगे, root under of four x d x. तो ध्यान देना ये जो एरिया आएगा ये ऊपर वाला एरिया आएगा, यहाँ पे भी बच्चे गलती कर जाते हैं, ये जो एरिया आया वो सिर्फ ऊपर वाला आया और हमें चूंकि पूरा एरिया निकालना पड़ेगा, राइट, तो ऐसा नहीं कि फिर से इसको अलग से इंटीग्रेट करेंगे, चूंकि सिमेट्रिक है तो क्या हो जाएगा एरिया, टोटल एरिया टू ए। तो इस पॉइंट का ध्यान रखना है कि अगर कहीं पे सिमेट्री दिख रही है तो किसी एक पार्ट का निकाल लो और फिर उतना टाइम से मल्टीप्लाई कर दो। वैसे यहाँ पे अगर बात करें तो एरिया मेरा टोटल ये होगा, लेकिन हम सिर्फ कितना निकालेंगे, इतने एरिया को, और वो कैसे निकालेंगे तो जीरो से लेकर के x is equal to r, तो जीरो से आर, और वाई डी एक्स, वाई यहाँ से कैसे आएगा, r square minus x square का रूट, क्योंकि वाई डी एक्स होना चाहिए, राइट। तो ये जो भी एरिया आएगा आपका सिर्फ इतना आएगा, लेकिन अपने को तो ये पूरा चाहिए, तो क्या करेंगे इसका फोर टाइम्स कर देंगे तो you will get your answer. तो ये कहने का मतलब है ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर सिमेट्री होगा तो ऐसा नहीं कि बार बार हम इंटीग्रेट करके निकालेंगे, किसी एक पार्ट का निकाल लेंगे, उसके बाद देख लेंगे कि कितना पार्ट सिमेट्रिक है, उतना से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये भी पॉइंट आपको एकदम क्लियर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर वन में area bounded by curve y is equal to mod of x minus two, x is equal to one, two, x is equal to three and x axis. तो अगेन कभी भी आपको एरिया के क्वेश्चन करना हो तो एक रफ स्केच ड्रॉ करना है। आप ध्यान से देखो हमें कहाँ से कहाँ तक जाना है, वन से लेकर के थ्री तक, तो यहाँ वन हो गया, यहाँ थ्री हो गया, ये कर दिया। अब ध्यान से देखो अगर एक्स वन पुट करूँगा तो वाई कितना आ जाएगा वन, तो वन पे वैल्यू है इसकी वन, और वैसे ही एक्स थ्री पुट करूँगा तो वाई कितना आ जाएगा वन, तो थ्री पे वैल्यू है वन, और एक्स टू पुट करूँगा तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे होगा टू। तो इसका मतलब ये यहाँ से ऐसे आएगा और यहाँ से ऐसे।
और आपका जो है वो x is equal to one line, ध्यान से देखो ये x is equal to three line, ये x axis, ये और जो कर्व है वो ये है। तो मतलब ये एरिया निकालना है और ये एरिया, ध्यान से देखो तो सिमेट्रिक है, तो कोई एक एरिया निकाल लेता हूँ। तो ये एरिया तो विदाउट integration भी निकाल सकते हैं, क्योंकि ये बेस वन और हाइट भी वन, तो one by two into base into height, तो ये आ गया वन बाई टू। तो टोटल एरिया क्या हो जाएगा, टू टाइम्स ऑफ ए, तो two into one by two that is one. तो your answer will be C. दूसरा आप कैसे कर सकते हो, तो वही integration वन से लेकर के पहले टू तक, और आपको क्या करना पड़ेगा, इसको निगेटिव साइन के साथ ओपन करना पड़ेगा। तो माइनस ऑफ क्या हो जाएगा, x माइनस टू और ये डी एक्स, फिर प्लस टू से थ्री में x minus two d x, right. तो ऐसे करोगे भी तो भी यही आएगा। वैसे ही question number two, AREA UNDER THE CURVE, दो कर्व गिवन है and y is equal to one by four. यहाँ पे टोटल तीन कर्व है, तो अब यहाँ पे ड्रॉ करना पड़ेगा। तो ड्रॉ कैसे करेंगे, ध्यान से देखो, again x y axis draw कर लेंगे। यहाँ पे ध्यान से देखो तो y is equal to x का स्क्वायर है, तो y axis के अबाउट सिमेट्रिक होगा। यहाँ भी y is equal to एक तरह से एक्स स्क्वायर है, तो y axis के अबाउट सिमेट्रिक होगा। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, अगर मैं x को वन ले लेता हूँ तो y zero हो जाएगा, तो इसका मतलब कि एक बार x वन पे y zero होगा, और इसमें अगर x माइनस वन लूँ तो माइनस वन पे ये ज़ीरो होगा। दोनों कर्व को एक साथ ड्रॉ कर रहा हूँ। और अगर x को जीरो पुट कर दूँ तो y one होंगे, तो that means एक कर्व जो होगा वो इस टाइप से आपका, ये भी पैराबोला ये होगा, और एक कर्व जो होगी वो इसी लाइन से ऐसे पास होगी, ये होगा, राइट। तो ध्यान से देखो ये कर्व कौन सा है आपका, क्योंकि x is equal to minus one इसमें, तो ये y is equal to x plus one का होल स्क्वायर है, और ये कर्व कौन सा है, y is equal to x minus one का होल स्क्वायर, राइट। अब एक है y is equal to one by four, तो y is equal to one by four line draw कर दो ये, तो y जहाँ पे वन बाई फोर होगा तो x निकाल लो किसी से भी, तो x क्या आ जाएगा, अगर y one by four put कर दोगे तो यहाँ से x solve करोगे तो plus minus one by two आ जाएगा। तो that means ये वाला पॉइंट आपको मिल चुका है ये। तो हमारा जो एरिया है वो ध्यान से देखो, ये, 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 ये वाला एरिया, तो ये जितना होगा उतना ये होगा। तो अगेन टू टाइम्स हम कर सकते हैं। तो हम यहाँ से यहाँ तक निकालेंगे तो ध्यान से देखो हमें कहाँ से कहाँ तक जाना पड़ेगा, जीरो से लेकर के वन बाई टू तक, क्योंकि यहाँ पे x वन बाई टू हो जाएगा। अब ध्यान से देखो कौन सा कर्व ऊपर है, ये वाला, तो इसका क्या नाम है, x माइनस वन का whole square y is equal to, और उसमें से माइनस करना पड़ेगा, ये कौन सा कर्व है आपका, y is equal to one by four, और ये पूरे का क्या हो जाएगा डी एक्स। इसको इंटीग्रेट कर लो तो you will get answer one by three. कैसे, क्योंकि इसको हम कैसा ले सकते हैं, पूरा अगर x मान ले तो ये x माइनस वन का power three by three, limit put कर देंगे जीरो से हाफ, और ये ध्यान से देखना, minus one by four x limit put कर देंगे जीरो से हाफ। तो ध्यान दें कि हमारा जो एरिया आएगा वो बस इतना आएगा, लेकिन हमारा जो एरिया होगा वो टोटल ये वाला भी होगा, राइट। तो दोनों सिमेट्रिक है सब कुछ, तो इसलिए टू टाइम्स हो जाएगा। तो ये जो भी वैल्यू आएगी, मान लो ये वैल्यू ए आ रही है, तो आपका टोटल एरिया क्या हो जाएगा, T A, total area two times of A, your answer will be फिर one by three, so your option will be A. तो इस तरीके से आपको थिंक करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री में area bounded by curve y is equal to x square and y is equal to mod x, बस इतना दिया है। तो ध्यान से देखो, पहले तो आप क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे। Y is equal to x square है, x में इवन पावर है तो y axis के अबाउट सिमेट्रिक होगा, तो ये हो जाएगा, राइट। और y is equal to mod x मतलब y is equal to plus x और माइनस एक्स। यहाँ पे ध्यान देना दोनों कर्व का इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना पड़ेगा। तो एक बार x square is equal to x ले लो, तो यहाँ से x क्या आ जाएगा, जीरो और वन, राइट। तो अब यहाँ पे ध्यान से देखो तो जीरो तो यही हो गया और x is equal to one line यहाँ पे हो जाएगी और x is equal to minus one line यहाँ पे हो जाएगी। एक है y is equal to x, तो आप ध्यान से देख सकते हो कि अगर x में हाफ लेता हूँ तो ये y is equal to one by two हो जाएगा, जबकि ये यहाँ पे x हाफ लूँगा तो y वन बाई फोर उसके नीचे आएगा। इसका मतलब जीरो से वन में आपका y is equal to x जो होगा वो इसके ऊपर रहेगा, किस कर्व के, पैराबोला के। तो ऐसे आ जाएगा और इधर भी वैसा ही रहेगा बिल्कुल। तो हमें ये वाला एरिया बताना, ये आइडेंटिफाई करना आपको आना चाहिए। तो ये अभी आपको कंसेप्ट बताया था, यहाँ पे दोनों साइड अगेन सिमेट्रिक है तो किसी एक साइड का निकाल लूँगा, जीरो से कहाँ तक जाना, वन तक। तो एरिया क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, जीरो से वन, कौन सा कर्व ऊपर है, y is equal to x वाला, तो x माइनस नीचे कौन है, एक्स स्क्वायर, और क्या हो जाएगा, डी एक्स। तो ध्यान से देखें ये जो एरिया आएगा वो सिर्फ ये आएगा, हमारा जो टोटल एरिया होगा वो टू टाइम्स ऑफ ए होगा। तो इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा ये x square by two minus x cube by three, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक, जीरो से वन तक। तो क्या हो जाएगा ये ध्यान से देखो, वन पुट करेंगे तो one by two minus one by three, zero put करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो ये कितना हो गया, वन बाई सिक्स। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, two into one by six that is one by three. So your option will be B. तो ये अच्छा क्वेश्चन था, ध्यान से समझ लेना कैसे करते हैं। आपको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कौन कर्व ऊपर है कौन कर्व नीचे है। तो जीरो से वन में y is equal to x ऊपर होगा और एक्स स्क्वायर नीचे होगा। वन के बाद आपका एक्स स्क्वायर वाला ऊपर होगा और y is equal to x वाला नीचे। तो हमें चूंकि इंटरसेक्शन पॉइंट मिल गया था, ये भी ध्यान देना कि दो कर्व गिवन हो तो दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट भी आपको निकालने आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर में area of y is equal to cos x between x is equal to zero से टू पाई में निकालना है। तो अगेन आपको एक रफ स्केच ड्रॉ करना पड़ेगा।
ध्यान से देखो जीरो यहाँ पे कितना हो जाएगा, pi by two, pi, three pi by two and two pi, right. तो जीरो से टू पाई में निकालना, यू नो जीरो पे मैक्सिमम वैल्यू वन हो सकती है, राइट। कॉस का आपको रेंज मालूम है माइनस वन से लेकर करके वन तक हो सकता है, जीरो पे वन, पाई बाई टू पे जीरो, पाई पे माइनस वन, इसलिए आपको ये सब एकदम आइडिया क्लियर होना चाहिए। तो इसलिए मैंने ये दोनों लाइन ड्रॉ कर दिया क्योंकि हमारा ग्राफ इनके बीच ही होगा। और ये जीरो पे वन, पाई बाई टू पे जीरो, पाई पे minus one, three pi by two पे जीरो और टू पाई पे वन। तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये सब सिमेट्रिक है। ये एक पार्ट का अगर मैं एरिया निकाल लूँ जीरो से पाई बाई टू, तो ये सब क्या है, सिमेट्रिक है। ध्यान से देखो ये सब सिमेट्रिक है, इसलिए मैं जो एरिया निकालूंगा वो जीरो से लेकर के पाई बाई टू क्या हो जाएगा, cos x d x. You know sine का डेरिवेटिव कॉस होता है, तो कॉस का integration क्या हो जाएगा, साइन, तो इसलिए क्या हो जाएगा ये साइन एक्स और लिमिट जीरो से पाई बाई टू, तो ये आ जाएगा sine pi by two one minus zero one, तो यहाँ तक का एरिया आ गया आपको वन। हमें ध्यान से देखो तो वन टू थ्री फोर, तो इसलिए हमारा जो टोटल एरिया हो जाएगा वो four times of A, that is four into one that is four. तो इस तरीके से आपको थिंक करना है। नाउ आप जाते जाते ज्ञान की बात, और डैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कहीं पे भी अगर आपको स्टैंडर्ड इलिप्स हो या फिर आप उसको स्टैंडर्ड इलिप्स के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो तो उसका एरिया आपको डायरेक्ट याद रखना। जैसे यहाँ पे x square upon a square plus y square upon b square is equal to one है, तो यू नो कि इस इलिप्स में जो आपका सेंटर है वो जीरो कॉमा जीरो है, राइट। अगर इसको शिफ्ट कर दोगे तो भी एरिया पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक तरह से ये कॉपी पेस्ट हो जाएंगे। तो इसका एरिया कितना होता है, पाई ए बी। इसको कैसे याद रखेंगे, सिंपल रफ़ी सर के ट्रिक से। अगर सपोज करो A is equal to B हो जाता तो क्या हो जाता, ये x square plus y square is equal to a square, ये एक सर्कल की इक्वेशन हो जाता है जहाँ रेडियस ए है, तो एरिया क्या होता है सर्कल का, पाई आर स्क्वायर, आर की जगह यहाँ पे क्या पुट करते ए, क्योंकि रेडियस ए है, तो पाई ए स्क्वायर होता है। तो ध्यान से देखो A is equal to B कर देंगे तो पाई स्क्वायर हो जाएगा, इसलिए इलिप्स का याद रखना भी ईजी हो गया, pi into A B, right. Otherwise आपको क्या करना पड़ेगा, फिर इस टाइप से निकालना पड़ेगा क्योंकि ये सिमेट्रिक है, किसी एक क्वाड्रेंट में एरिया निकाल लेंगे और फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसलिए ये वाई डी एक्स करके, तो इतना आपको करना पड़ेगा। इसका integration भी टफ पड़ेगा, इसलिए हम डायरेक्ट ये रिजल्ट ध्यान में रखेंगे। Point number two that is again very important कि अगर y square is equal to four x and x square is equal to four b y, ये दो स्टैंडर्ड पैराबोला हो तो इनके जो कर्व के बीच का एरिया होगा वो डायरेक्ट आप sixteen a b by three लिखेंगे। सिक्सटीन बाई थ्री तो एक नंबर हो गया, ए और बी यहाँ से कंपेयर करके आएगा, तो ये डायरेक्ट रिजल्ट आप ध्यान में रखेंगे। And point number three, y square is equal to four x and y is equal to m x, that means parabola और लाइन के दो कर्व के बीच का एरिया निकालना हो तो direct eight a square upon three m cube, where a जो है वो पैराबोला का ये वाला ए है और एम जो है वो लाइन का स्लोप है। ग्राफ कैसे बनेगा आपको मालूम ही है, y square is equal to four x and y is equal to m x. तो इस एरिया की बात हो रही है, ये एरिया निकाल लेंगे। तो ये तीन रिजल्ट आपको क्लियर होना चाहिए, कैसे याद रखना है, सिंपल तरीका आपको रफ़ी सर ने बता दिया है। अगर आपको मेरा ये प्रयास आपको पसंद आता है तो ज़रूर इसको लोगों में शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.